बनाकर फकीरों का हम भेष गालिब, तमाशाए अहले करम देखते हैं। नमस्कार, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं ghumta hua aaina. ऐसा लग रहा है कि BJP की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। कम से कम यूपी के बारे में तो ऐसा साफ-साफ दिखने लगा है। मोदी जी ने बहुत साल तक देश में बदलाव और अच्छे दिनों की बात कर ली, लेकिन यूपी का माहौल बता रहा है कि अब BJP के बदलाव वाले दिनों का जनता इंतजार नहीं करना चाहती, बल्कि BJP को हटाकर सत्ता बदल देना चाहती है। चाहे akhilesh yadav की रैलियां हों या priyanka gandhi की जनसभाएं हों या अभी अमेठी में rahulgandhi की पदयात्रा में उमड़ा जनसैलाब हो, ये सब इसी बात के संकेत हैं कि मोदी जी चाहे जितना हिंदुत्व की राजनीति पर जनता को खींचने की कोशिश करें, लेकिन जनता अब हिंदुत्व के मुद्दे पर अपने हितों की बलि नहीं चढ़ने देगी। अमेठी में rahulgandhi ने फिर से हिंदू और हिंदुत्व के अंतर पर जनता से बात की। यही काम वो पिछले हफ्ते जयपुर में कर चुके हैं। इस तरह rahulgandhi सीधे-सीधे उस मुद्दे को उठा रहे हैं जिस पर भाजपा अपनी सियासी रोटी सेकना चाहती है। इधर akhilesh yadav भी yogi सरकार के लिए बड़ी चुनौती बन गए हैं। इसका सबूत खुद भाजपा ने akhilesh के करीबियों पर आयकर के छापे पड़वाकर दे दिया। हर चुनाव से पहले भाजपा इसी तरह सरकारी एजेंसियों का इस्तेमाल करने लगती है। जनता अब BJP के इस पैंतरे को भी समझ चुकी है और ऐसा लगता है कि एनडीए में BJP के साथी भी उसकी वादा खिलाफी और बात से पलटने की राजनीति से तंग आ चुके हैं। बिहार में जेडीयू और BJP के बीच कई मुद्दों पर अनबन चलती ही है। महाराष्ट्र में शिवसेना और पंजाब में अकाली दल BJP का साथ छोड़ चुके हैं। यूपी में सुभासपा यानी सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के ओपी राजभर SamajwadiParty के साथ आ गए हैं और अब संजय निषाद भी BJP से निराश दिखे। BJP से निराशा का ये दायरा चुनावी राजनीति के बाहर भी बढ़ता ही जा रहा है। लोगों के पास रोजगार के मौके कम हो रहे हैं, महंगाई पर कोई रोक लगती नहीं दिख रही है। बैंकिंग क्षेत्र का हाल यह है कि लाखों कर्मचारियों को बैंकों को बिकने से बचाने के लिए दो दिन की हड़ताल करनी पड़ी। संसद ठीक से चलती नहीं, वहां विपक्ष के उठाए मुद्दों पर जवाब देने की जिम्मेदारी सरकार नहीं उठाती और न ही संवैधानिक संस्थाओं की मर्यादा का ख्याल सरकार को है। जिस तरह से पीएमओ की बैठक के लिए मुख्य चुनाव आयुक्त को बुलाया गया, वो बतलाता है कि मोदी सरकार में संवैधानिक पदों और संस्थाओं की साख दांव पर लगी है। वैसे इस वक्त सारे देश का भविष्य ही दांव पर लगा हुआ है, क्योंकि मोदी सरकार के लिए चुनाव में जीत से बढ़कर कुछ नहीं है। न देश पहले है, न देश की जनता पहले है। BJP के लिए केवल सत्ता पहले है। इसीलिए चाहे गंगा जी में डुबकी लगाया जाए या लुभावने नारे दिए जाएं, इस सरकार का सच जनता देख रही है। तो आज आईने की नजर से BJP के सच की पड़ताल करेंगे और यह भी समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर मोदी जी बार-बार यूपी की दौड़ क्यों लगा रहे हैं, rahulgandhi किस तरह मोदी जी को फिर से चुनौती देने उठ खड़े हुए हैं और साथ में देखेंगे कि संवैधानिक संस्थाओं का लिहाज क्यों नहीं कर रही है सरकार? लेकिन शुरुआत करते हैं मोदी जी के यूपी दौरे से। मोदी जी इन दिनों भाग भाग कर उत्तर प्रदेश जा रहे हैं। कभी लखनऊ तो कभी काशी, कभी प्रयागराज तो कभी झांसी। आलम यह है कि पिछले दो महीनों में यानी अक्टूबर से लेकर अब तक मोदी जी सात बार यूपी आ चुके हैं और इस महीने के आखिर तक तीन बार और आने की उनकी योजना है। यानी इस चुनावी प्रदेश में दो महीने में दस दौरे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हो रहे हैं और मतदान तक तो न जाने और कितनी बार वो यूपी आ जाएँगे। इन दौरों में वो कई विकास योजनाओं का उद्घाटन भी कर चुके हैं। 20 अक्टूबर को कुशीनगर में अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का लोकार्पण, 25 अक्टूबर को सिद्धार्थनगर में नौ मेडिकल कॉलेजों का उद्घाटन, 16 नवंबर को सुल्तानपुर में पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का लोकार्पण, 19 नवंबर को झांसी में डिफेंस कॉरिडोर का उद्घाटन, 7 दिसंबर को गोरखपुर में खाद कारखाना और एम्स का उद्घाटन, 11 दिसंबर को वाराणसी में काशी विश्वनाथ धाम का लोकार्पण, 18 दिसंबर को शाहजहांपुर में गंगा एक्सप्रेसवे का शिलान्यास मोदी जी ने किया है और अब 21 दिसंबर को प्रयागराज में 2 लाख महिला कर्मचारियों को संबोधित करेंगे। 23 दिसंबर को फिर वाराणसी पहुंचेंगे और कुछ विकास योजनाओं की सौगात देंगे और 28 दिसंबर को कानपुर में मेट्रो का लोकार्पण करेंगे। हर दौरे पर विकास कार्यों की शुरुआत करते हुए प्रधानमंत्री मोदी अपनी और योगी सरकार की पीठ थपथपाना नहीं भूलते। बार बार डबल इंजन की सरकार की बात कहते हैं, लेकिन सवाल यह है कि यह डबल इंजन सरकार तो पिछले पांच सालों से थी, तब इतनी परियोजनाओं की शुरुआत क्यों नहीं हुई? अगर तब ये सारे काम किए होते तो शायद आज यूपी की सूरत कुछ और होती। सवाल यह भी है कि केवल यूपी ही इस देश में अकेला राज्य नहीं है, और भी राज्य हैं जहां के लोग विकास की चमक देखना चाहते हैं। प्रधानमंत्री उन राज्यों में क्यों नहीं जाते? क्यों एक ही प्रदेश में सारी परियोजनाएं शुरू हो रही हैं? अगर प्रधानमंत्री के पास इतनी फुर्सत है कि वो एक महीने में छह बार एक ही राज्य में जाएं, तो बाकी राज्यों की जनता ने उनका क्या बिगाड़ा है? बाकी राज्यों में भी मोदी जी को जाना चाहिए और ऐसी ही परियोजनाएं शुरू करनी चाहिए। तो मोदी जी बार बार यूपी इसीलिए जा रहे हैं क्योंकि वहां चुनाव हैं। बाकी चार राज्यों यानी पंजाब, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर पर भी उनकी निगाहें होंगी, लेकिन यूपी में चुनाव की घोषणा से पूर्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भाग भाग कर वहां जाना बीजेपी के लिए कुछ अच्छे संकेत नहीं देता है। यह साफ दिखाई पड़ रहा है कि बीजेपी खेमे में कुछ घबराहट है। दरअसल उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जनता में बहुत लोकप्रिय नहीं हैं। पिछले पांच वर्षों में प्रदेश में बहुत सी ऐसी घटनाएं हुई हैं जिनसे बीजेपी शासन पर उंगलियां उठी हैं। अभी पिछले सप्ताह ही एसआईटी की रिपोर्ट आई कि लखीमपुर खीरी में किसानों की हत्या एक सुनियोजित षड्यंत्र के तहत हुई थी। हाथरस और उन्नाव कांड को भी जनता भूली नहीं है। कानपुर के दबंग विकास दुबे को पुलिस ने जिस प्रकार तथाकथित एनकाउंटर में मारा, उससे ब्राह्मण वर्ग बहुत प्रसन्न यानी कि खुश नहीं है। योगी जी के प्रशासन पर यह भी इल्जाम लग रहे हैं कि उनके शासनकाल में प्रदेश में खुला ठाकुरवाद चल रहा है। खबरें यह भी हैं कि प्रदेश में एक बार फिर जातिगत गोलबंदी जो है वो शुरू हो रही है और यही BJP के लिए सबसे अधिक चिंता का विषय है, क्योंकि BJP तो जाति की जगह धर्म की राजनीति करने में उस्ताद है। वाराणसी में काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का लोकार्पण करने पहुंचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर धर्म का चोला पहनकर सियासी चालबाजी शुरू कर दी। पिछले चुनावों में मोदी जी ने शमशान बनाम कब्रिस्तान का मुद्दा उठाया था। इस बार इतिहास को कुरेदते हुए यूपी चुनाव में औरंगजेब को ले आए। बाबा विश्वनाथ के आंगन में गंगा मैया के तट पर खड़े होकर प्रधानमंत्री ने कहा, कालांतर में आतताइयों की नजर काशी पर रही है, लेकिन यहां अगर औरंगजेब आता है तो शिवाजी भी उठ खड़े होते हैं। अगर कोई सालार मसूद इधर बढ़ता है तो राजा सुहेल देव जैसे वीर योद्धा उसे हमारी एकता की ताकत का एहसास करा देते हैं। उन्होंने देश के सबसे बड़े राज्य के लोगों की आंख में एक बार फिर धर्म का तड़का लगाकर धुआं भर दिया। उन्हें सैकड़ों वर्ष पुराने इतिहास में उलझाया और मौजूदा दौर की समस्याओं जैसे महंगाई, बेरोजगारी, गरीबी, आर्थिक संकट आदि से ध्यान भटकाने की कोशिश की। BJP की पूरी राजनीति हिंदू पहचान पर निर्भर रहती है और नरेंद्र मोदी तो हिंदू मुस्लिम ध्रुवीकरण के बादशाह हैं। वो मुसलमानों को हिंदू शत्रु की छवि देकर हिंदू वोट बैंक को BJP के पाले में करने की कोशिश कर रहे हैं। यूपी में भी इस समय यही खेल वो खेल रहे हैं, लेकिन जिस तरह से kisan andolan के बाद पश्चिमी यूपी का जाट मतदाता BJP से नाराज है और अति पिछड़ी जातियों का एक बड़ा वर्ग उनके साथ दलित और मुस्लिम मतदाता भी BJP के खिलाफ जा रहा है, ये BJP के लिए चेतावनी है। संजय निषाद आरक्षण की घोषणा न होने से BJP से नाराज हैं। अनुप्रिया पटेल भी BJP से खफा हैं। ऐसे में अगर चुनाव जातिगत गोलबंदी से प्रभावित होता है तो BJP और मोदी जी की धर्म की रणनीति धूमिल पड़ सकती है। तो जाति के मुद्दे पर मात खाती BJP के लिए यही उपाय है कि हिंदुत्व की राजनीति के उस्ताद नरेंद्र मोदी और संघ किसी तरह उत्तर प्रदेश चुनाव को हिंदू और मुस्लिम ध्रुवीकरण की ओर ले जाएं। लेकिन राहुल गांधी हिंदुत्व के मुद्दे पर BJP को जबरदस्त तरीके से घेर रहे हैं। 18 दिसंबर को अमेठी पहुंचे राहुल गांधी ने एक बार फिर हिंदू बनाम हिंदुत्व का मुद्दा उठाया। राहुल ने कहा कि हिंदू का रास्ता सत्याग्रह है, जबकि हिंदुत्ववादी का रास्ता सत्याग्रह है। जो अन्याय के खिलाफ लड़ता है वो हिंदू है और जो हिंसा फैलाता है वो हिंदुत्ववादी है। पिछले सप्ताह जयपुर में महंगाई के खिलाफ रैली में भी राहुल गांधी ने महंगाई, बेरोजगारी और किसानों की हालत के साथ-साथ हिंदू और हिंदुत्व की बात उठाई थी। तब उन्होंने कहा था कि मैं हिंदू हूं, हिंदुत्ववादी नहीं हूं। यह देश हिंदुओं का है, हिंदुत्ववादियों का नहीं है। इससे पहले वर्धा में राहुल गांधी ने भी, राहुल गांधी ने यही बातें कही थी। इस तरह बार-बार हिंदुत्व की पोल खोलकर राहुल गांधी BJP की दुखती रग पर हाथ रख रहे हैं, जो इस देश के लोगों को धर्म पर खतरे का डर बताकर ही चुनाव जीतते आई है। जबकि सच यही है कि हिंदू धर्म को खतरा दूसरे धर्म के लोगों से नहीं है, धर्म की राजनीति करने वालों से ही है।
BJP जरूरी मुद्दों से ध्यान भटकाने के लिए धर्म का राग छेड़ देती है, मगर जनता को यह जानना चाहिए कि जब BJP औरंगजेब और शिवाजी, अयोध्या, काशी और मथुरा की बात कर रही है, तब देश की आर्थिक हालत कैसी हो चुकी है। अमेठी में rahulgandhi ने कहा कि देश में बेरोजगारी और महंगाई दो बड़े मुद्दे हैं, लेकिन सरकार इन दोनों सवालों पर कभी जवाब नहीं देती। ये वाकई हमारे देश की बहुत कड़वी सच्चाई है कि जिन दो बातों का असर सीधे हमारे विकास और जीवन स्तर से जुड़ता है, प्रधानमंत्री उन पर बात ही नहीं करते, न ही मीडिया में इन खबरों को खास जगह मिलती है। अभी कुछ दिनों पहले ही खबर थी कि विश्व असमानता रिपोर्ट के अनुसार 2021 में देश की कुल राष्ट्रीय आय में आबादी के एक प्रतिशत ने 21.7 प्रतिशत कमाया, जबकि निचले 50 प्रतिशत ने सिर्फ 13.1 प्रतिशत धन अर्जित किया, यानी आर्थिक गैर बराबरी बढ़ी है। लेकिन इसके अलावा भी कुछ हैरान करने और डराने वाले आंकड़े आए हैं। जैसे नवंबर में थोक महंगाई दर 14.2 प्रतिशत देखी गई, ये 30 साल में सबसे अधिक है। नवंबर में खुदरा महंगाई दर भी 4.91 प्रतिशत थी, ये तीन माह में सबसे अधिक है। Centre for monitoring Indian economy यानी सीएमआईई के अनुसार मार्च 2021 में भारत का श्रम भागीदारी दर यानी एलपीआर इकतालीस दशमलव तीन आठ प्रतिशत थी, लेकिन नवंबर में ये गिरकर चालीस दशमलव एक पांच प्रतिशत हो गई। ये इस बात का संकेत है कि रोजगार पाने के लिए योग्य उम्मीदवार भटक रहे हैं। तेल मंत्रालय के पेट्रोलियम योजना और विश्लेषण सेल के आंकड़े के अनुसार इस साल नवंबर में पिछले साल नवंबर की तुलना में तेल ईंधन की मांग ग्यारह दशमलव चार प्रतिशत तक गिर गई। उपभोक्ता विश्वास पर आरबीआई के सर्वे ने बताया कि भारतीय उपभोक्ता नवंबर में निराशावादी बने रहे। खबर यह भी है कि बैंकों ने 2014-15 से अब तक दस लाख बहत्तर हजार करोड़ रुपए माफ कर दिए हैं। United forum of bank unions ने बताया है कि 13 निजी कंपनियों का बकाया चार लाख छियासी हजार आठ सौ करोड़ रुपए था और इसे एक लाख इकसठ हजार आठ सौ बीस करोड़ रुपए में निपटाया गया, जिसके परिणाम स्वरूप दो लाख चौरासी हजार नौ सौ अस्सी करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों का इस्तेमाल निजी क्षेत्र के संकटग्रस्त बैंकों के लिए सरकार कर रही है। इसीलिए United forum of bank unions ने बैंकिंग कानून संशोधन विधेयक 2021 के विरोध में और सरकारी बैंकों के निजीकरण के केंद्र के कथित कदम का विरोध करते हुए 16 और 17 दिसंबर को पूरे देश में बैंकों की दो दिन की हड़ताल की थी। तो देश पर गिरती अर्थव्यवस्था की चौतरफा मार पड़ रही है, लेकिन मोदी जी अभी यूपी चुनाव में ध्यान लगाए हुए हैं और चुनाव जीतने के फेर में संवैधानिक संस्थाओं की मर्यादा का लिहाज भी नहीं किया जा रहा है। तभी तो पीएमओ की तरफ से देश के मुख्य निर्वाचन आयुक्त को एकल मतदाता सूची पर होने वाली एक बैठक के लिए बुलाया गया था, जो किसी तरह से सही नहीं है।
बीते 15 नवंबर को चुनाव आयोग को कानून मंत्रालय के एक अधिकारी से एक पत्र मिला था। इस पत्र में कहा गया था कि प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव पीके मिश्रा आम मतदाता सूची को लेकर एक बैठक की अध्यक्षता करने वाले हैं और चाहते हैं कि इसमें मुख्य चुनाव आयुक्त मौजूद रहें। इस चिट्ठी से चुनाव आयोग में खलबली मच गई, क्योंकि ये पढ़ने में किसी समन जैसी लग रही थी। वैसे भी पीएम के सचिव अगर ये चाहें कि देश के मुख्य निर्वाचन आयुक्त बैठक में उपस्थित रहें तो इसे संवैधानिक मानदंडों का उल्लंघन मानना चाहिए, क्योंकि मुख्य चुनाव आयुक्त पर देश में निष्पक्ष चुनाव कराने की ज़िम्मेदारी है और अगर पाँच राज्यों में चुनाव से पहले वे सरकार के साथ बैठक करेंगे तो सवाल उठेंगे ही। वैसे आपको बता दें कि पिछले साल इसी समय 13 अगस्त और 3 सितंबर को हुई बैठकों में चुनाव आयोग के अधिकारियों ने हिस्सा लिया था, न कि चुनाव आयुक्तों ने। सरकार की तरफ़ से इस तरह के पत्र और सीईसी के साथ बैठक को गलत बताते हुए पूर्व सीईसी एसवाई कुरैशी ने कहा यह बर्दाश्त करने वाली बात नहीं है। क्या अगर न्यायिक सुधार को लेकर कोई चर्चा करनी होगी तो प्रधानमंत्री सीधे सीजेआई को ही बैठक में बुला लेंगे? प्रधानमंत्री भी इस तरह से सीईसी को किसी बैठक में नहीं बुला सकते, ये उनके अधिकार क्षेत्र से बाहर है। इसी तरह पूर्व सीईसी टीएस कृष्णमूर्ति ने कहा, हम सब यही कहते हैं कि संवैधानिक गरिमा को ध्यान में रखते हुए सीईसी को सरकार के साथ ऐसी किसी बैठक में हिस्सा नहीं लेना चाहिए। अगर चर्चा की जरूरत पड़े तो सरकार को अपनी बातें लिखित में चुनाव आयोग को भेजनी चाहिए और लिखित में चुनाव आयुक्त जवाब भी दे सकते हैं। तो पिछले सात सालों में इससे पहले भी चुनाव आयोग पर सरकार के दबाव का इल्जाम लग चुका है, लेकिन सत्ता के नशे में डूबी बीजेपी इन आरोपों के बावजूद अपनी अकड़ में काम किए जा रही है। बीजेपी का यह रवैया लोकतंत्र, संविधान और सबसे बढ़कर देश के लिए सही नहीं है। खैर, महान शायर मिर्जा गालिब ने ठीक ही फरमाया है कि न था कुछ तो खुदा था, कुछ न होता तो खुदा होता, न था कुछ तो खुदा था, कुछ न होता तो खुदा होता, डुबोया मुझको होने ने, न होता मैं तो क्या होता। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे खबरों के नए आईने के साथ। तब तक देखते रहिए db live. नमस्कार।